खबर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्शता जोहरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम ख़़ों पर बनगर थाना प्रभारी दिनेश प्रजापती एवम स्टी ओपी शेर सिंग भूर्या ने बताया कि फर्यादी जब्बार पिता शकूर उद्दीन निवासी बनगर द्वारे रिपोर्ट की गई थी कि सल्मान उर्फ सद्दाम पिता सरदार खान मुसल्मान उम्र 26 वश निवास पिता शकील उद्दीन 22 साल निवासी साहजी लालपुरा बनगर द्वारे लोगों से अड़िवाजी कर अवैद वसूली करते थे पोलिस वारा दोनों आरोपियों से पूछताच करने पर मोहिद्दीन द्वारा पैसे का लें देन कर गाड़ी वाजी करते हुए स्कॉर्पि गाड़ी इंदोर धीरचोधरी निवासी दुजी कराड़िया थाना सावेर इंदोर की उन्नाव पाया गया उक्तगाड़ी आरोपियों के पास इस माध्यम से कैसे पहुंची इसकी जाच पोलिस द्वारा की जा रही है बनगर पोलिस द्वारा बताया गया कि प्रकरण में ग्रफ्तार आरोपी मोहिद्दीन अत्यंत शातिर और बदमाश है जिसके विरुद ठाने पर मारपीटवा प्राण घातक हमला करने जैसे गंबीर अपराद पंजीवद है जो की अपने साथी नजीम पिता शकूर खान निवासी बनगर के साथ हमेश्वा शक्री रहकर में फरार आरोपी नजीम खान पिता शकूर खान के विरुद मारपीट हुआ अवैद अत्यार रखने जैसे गंबीर अपराद पंजीवद्ध है जिसकी तलाश लगतार जारी है इस कारिवाई में प्रधान उपने रिक्षक जितेंद्र पाटिदार सायक उपने रिक्षक सत अप्याँ खिलाफ एक भियाँ चल रहा है उसी के दहत जीला पुलीश अदिक्षक मोधाई श्री सथी नेत्रत में बर्णगर में भी जो अप्रादी प्रवर्ति के लोग्यों के खिलाफ भियाँ चला जाराज इसमें एडिशनलाइस के साफिक माग दर्खन में आना बर्ण में गिरफ्तार आरोपी मोहिन अदिन और सद्दाम इन दोनों से पूछताच कर दी और इनके बारे में जानकर निकलते मालूम पड़ा कि यह काफी शातीर किस्म के वद्माश है अरी बाजी डालने में बड़ी इनकी बदनामी बड़ी बुरी शहवरा थे इन लोगों की इस के तहत एक इसकार्पियों जो कि इन लोगों ने इस तरह से अवे तरीके से अपने कब्जे में ले रखी थी और दरा धमका करके वो जब्त की गई है पुरू में इन दोनों में से एक आरोपी सब्दाम के पास से एक पिस्टल जब्त हुई है इनका एक साथी नाजीम अभी फरार है जो भी अवे जिसके उपर भी अवे थत्यार रखने की शोरत है इसकी इसकी तलाश की जारी है खबर्ट समय जगत के लिए उज्जेन से मयंग गुर्जर की रिपोर्ट खबर्ट समय जगत एक संदेश पूरा देश